जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, मैं एमडी मुनाब और आप देख रहे हैं मेरे YouTube channel BPSC GS centre. आज का टॉपिक्स काफ़ी खास होने वाला है। इसमें हम लोग जानेंगे 2021-22 में जितने भी वैज्ञानिक प्रयोग हुए हैं, इन्वेंशन हुए हैं, एक्सपेरिमेंट रिसर्च हुए हैं, यानी SCIENCE AND TECHNOLOGY से जुड़ा हुआ, DEFENCE सेक्टर से जुड़ा हुआ जितने भी एक्सपेरिमेंट हुए हैं, वैज्ञानिक आविष्कार हुए हैं, प्रयोग हुए हैं, उस पर हम चर्चा करने वाले हैं। आपके एग्ज़ाम में SCIENCE AND TECHNOLOGY से एक दो प्रश्न देखने को मिलते हैं, तो आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। अगर मेरा चैनल अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा। इसमें महत्वपूर्ण कंटेंट दिखाए गए हैं जो एग्ज़ाम के रिलेवेंट काफ़ी उपयोगी हैं। तो आइए जानते हैं। सबसे पहले पहला क्वेश्चन, स्पेस एक्स जो एलन मस्क की प्राइवेट अंतरिक्ष कंपनी है, उसके द्वारा एक साथ 49 स्टारलिंक उपग्रह को प्रक्षेपित किया गया और इसका मूल उद्देश्य था विश्व को हाई स्पीड इंटरनेट उपलब्ध कराना। तो स्पेस एक्स एलन मस्क की कंपनी है, किस या मतलब स्पेस द्वारा 49 स्टारलिंक उपग्रह को प्रक्षेपित किया गया, तो उस, उसका आंसर हो जाएगा स्पेस एक्स। और स्पेस एक्स जो 49 स्टारलिंक उपग्रह को प्रक्षेपित किया, उसका मूल उद्देश्य है विश्व को हाई स्पीड इंटरनेट उपलब्ध कराना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन है दुनिया का पहला पृथ्वी विज्ञान उपग्रह जिसे चीन ने लॉन्च किया। दुनिया का पहला पृथ्वी विज्ञान उपग्रह जिसे चीन ने लॉन्च किया, उसका नाम क्या है? दुनिया का पहला पृथ्वी विज्ञान उपग्रह जिसे चीन ने लॉन्च किया, जिसका नाम है गुआंगमू। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है। गुआंगमू चीन द्वारा लॉन्च किया गया दुनिया का पहला पृथ्वी विज्ञान उपग्रह है। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पैसेज यानी P A double S E S X passage युद्धाभ्यास जो चल रहे हैं नौसेना का भारत और रशिया के बीच ज्वाइंट युद्धाभ्यास है, यह काफ़ी इम्पोर्टेंट है। पैसेज युद्धाभ्यास किन दो देशों के बीच परियोजना है? तो भारत और रूस के बीच। अगला प्रश्न देखेंगे, अगला क्वेश्चन है पी एटी वन क्या है? चूँकि भारत ने अमेरिका से पनडुब्बी रोधी युद्ध विमान है यह। पी वन क्या है? P one sorry P eighty five क्या है? भारत और अमेरिका के ज्वाइंट सहयोग से पी एटी फाइव भारत ने अमेरिका से 2016 में ही खरीदा था। यह एक पनडुब्बी रोधी युद्ध विमान है पी एटी पी एटीन। यहाँ मिस्टेक हुई है, पी एटी वन होगा यानी पी इक्यासी होगा। तो पी इक्यासी जो है पनडुब्बी युद्ध रोधी विमान है जिसे भारत ने अमेरिका से खरीदा है। अगला क्वेश्चन, निसार, नासा और इसरो की संयुक्त परियोजना है निसार, जिसे 2023 में लॉन्च किया जाना है। ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन, जाइकोव डी क्या है? जाइकोव डी वैक्सीन है, विश्व का पहला डीएनए आधारित वैक्सीन जिसे भारत ने तैयार किया है। विश्व का पहला डीएनए आधारित वैक्सीन जाइकोव डी है जिसे भारत ने तैयार किया है। अगला क्वेश्चन, ये जो बीपीएससी के एग्जाम में पूछे भी गए थे, स्पुतनिक वी ये वैक्सीन है जिसे रूस द्वारा मान्यता दी गई थी, तो यह काफ़ी इंपॉर्टेंट है। स्पुतनिक वी किसने तैयार किया? रूस ने। कोवैक्सीन भारत में अपनी तरह का यानी स्वदेश निर्मित यह पहला वैक्सीन है जो भारत की बायोटेक कंपनी ने तैयार की थी कोवैक्सीन को। कोविशील्ड, कोविशील्ड वैक्सीन को सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया द्वारा तैयार किया गया। ये दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कोवैक्सीन भारत बायोटेक कंपनी और Covishield serum institute of India, इसे अवश्य देखिएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम लोग देखेंगे नासा ने ट्रोजन एस्टेरॉयड, ट्रोजन एस्टेरॉयड जो है एक क्षुद्र ग्रह है जो बृहस्पति ग्रह पर अवस्थित है, के अध्ययन के लिए लूसियान एटलस फाइव रॉकेट से अक्टूबर 2021 में भेजा गया। यानी इससे यह पता लगाया जाएगा कि क्षुद्र ग्रह आपस में जो टकराते हैं उसकी सूचना ली जाएगी और उन्हें रोकने का प्रयास किया जाएगा। तो नासा ने ट्रोजन एस्टेरॉयड्स के अध्ययन के लिए, जो कि ट्रोजन एक क्षुद्र ग्रह है और यह बृहस्पति ग्रह पर अवस्थित है, बृहस्पति ग्रह के आसपास के बेल्ट में पाए जाते हैं, इसके स्टडी के लिए लूसी अंतरिक्ष यान भेजा है। और जिससे रॉकेट से लॉन्च किया गया है लूसी अंतरिक्ष यान को, उसका नाम है एटलस फाइव, ये भी याद रखिएगा। लूसी अंतरिक्ष यान के द्वारा ट्रोजन एस्टेरॉयड के अध्ययन के लिए एटलस फाइव के द्वारा लूसी अंतरिक्ष यान को लॉन्च किया गया 2021 में। काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है। नासा ने ट्रोजन एस्टेरॉयड के अध्ययन के लिए लूसी यान के सहारे एटलस फाइव से रॉक एटलस फाइव रॉकेट से लॉन्च किया ताकि एस्ट्रोजन, ट्रोजन का पता किया जाए उसके विभिन्न क्रियाकलापों का। नहीं, नेक्स्ट देखते हैं ल्यूपेक्स मिशन, ये काफ़ी चर्चा में था। ल्यूपेक्स मिशन जो है भारत और जापान की संयुक्त मिशन है। इसे लॉन्च किया जाएगा 2024 में। चंद्रमा के जो दक्षिणी ध्रुव है यानी साउथ पोल पर भेजने का लक्ष्य है। चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव का अध्ययन करने के लिए लूपेक्स मिशन 2024 में भेजा जाएगा। यह भारत और जापान की संयुक्त मिशन है, इसे भी याद रखिएगा, काफ़ी इम्पोर्टेंट है यह। अगला देखते हैं, भारत का पहला अत्याधुनिक पृथ्वी अवलोकन उपग्रह जो असफल रहा, अगस्त 2021 में लॉन्च किया गया था। उस पृथ्वी अवलोकन उपग्रह का नाम है ई ओ एस थ्री यानी अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट थ्री। इसे लॉन्च किया गया था जिस अंतरिक्ष यान से, जिसका नाम है G S L V F ten. बहुत इंपॉर्टेंट है, G S L V F ten काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ई ओ एस थ्री भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला हम लोग देखेंगे इसी में ई ओ एस फोर जो फरवरी 2022 में P S L V C fifty two यानी बावन से लॉन्च किया गया। और ई ओ एस एक रडार इमेजिंग उपग्रह है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक रडार इमेजिंग उपग्रह है जो प्रक्षेपित किया गया था फरवरी 2022 में P S L V C fifty two से, यानी पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल के माध्यम से। तो ई ओ एस थ्री जो असफल रहा, ई ओ एस फोर काफ़ी सफल रहा। इसके साथ इंस्पायर छोटा उपग्रह को भी लॉन्च किया गया है, उसे भी देखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं अगला, सी एम एस वन पुराने जी सैट पुराने जी सैट ट्वेल्व का प्रतिस्थापित उपग्रह है, जिसे प्रक्षेपित किया गया था 2021 में P S L V XL C fifty द्वारा। तो C M S zero one को लॉन्च किया गया P S L V XL C fifty से, और C M S zero one जो है पुराना जो उपग्रह था मौसम प्रक्षेपण से जुड़ा हुआ जी सैट ट्वेल्व, उसी का एक नया प्रतिरूप है, मॉडलित रूप है, जिसे हम C M S zero one के नाम से जानते हैं। और यह जो है प्रक्षेपित किया गया P S L V XL C fifty से। तो दोस्तों ये जो कंटेंट दिए हैं आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप इसे अच्छे से कवर कर लीजिए। एक दो प्रश्न आपके एग्ज़ाम में रहेंगे, मेरा दावा है। और वीडियो अच्छा लगा होगा तो मेरे वीडियो को लाइक्स कीजिएगा, आप कृपया करके यानी प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।